उपनिशदों की कथाएं ब्रगु का ब्रह्म ज्यान लाब विख्यात महरशी वर्म के पुत्र ब्रगु के मन में ब्रह्म को जानने की इच्छा उप्पन हुई वो अपने पीता वर्म के पास गया और बोला बगवन मुझे ब्रह्म विद्या की शिक्षा दीजिये जिससे मुझे ब्रह्मत दत्लों का पूर्म ज्यान प्रात हो जावे। वर्म में अपने पुत्र की हार्दिक आकांचा से परिचित होकर कहा। अन्यमय शरीर तथा उस शरीर के बीतर प्राण, आखे, कान, वानी और मन इन सब को ब्रह्म ज्यान का ध्वार जानो। ब्रह्मा से लेकर त्रिन परियत सब भूत जिससे उत्पन होते हैं, उत्पन होने पर जिसकी सत्ता से जीवित रहते हैं, अंत में जिसके बीतर परवेश करते हैं और तब कर थोकर लिन हो जाते हैं, उसे विशेश रूप से जानने की इच्छा करने चाहिए। ब्रभु ने जब अपने पीता से इस परकार की बात सुनी तो वो ब्रह्म का ध्यान करने की उद्धेशी से तप करने लगा। तप करने पर उसे यह बोध हुआ कि अन्म ब्रह्म हैं क्योंकि अन्म से ही सब प्राणी उत्पन होते हैं। अन्म से ही जीवन धारण करते हैं और फिर अन्म में ही जाकर परवेश करते हैं। जब उसे यह ज्ञान प्राप्त हुआ तो वो फिर अपने पिता महाशी बरुन की पास गया और बोला बगवन मुझे ब्रह्म तत्व की शिक्षा फिर से दीजिए। पिता ने कहा इंद्रियों की बाहरी भृत्तियों को बितर की ओर करके तप ध्वारा तप्वचिंतन करो। तब से ही ब्रह्म ज्यान की प्राप्ति हो सकती है। ब्रगु ने जब ये सुना, तो वो फिर तब करने लगा, तब करने से उसने जाना कि प्रान ही ब्रह्म है, क्योंकि प्रान से ही समस्त प्रानी जन्म लेते हैं, प्रान ही के द्वरा जीवन धानन करते हैं, और फिर प्रान ही में जाकर लेन हो जाते हैं, इतना जान लेने के ब वह फिर अपने पिता वरुण की पास गया और गोला बगवन मुझे ब्रह्म विशय की शिक्षा दीजिए वरुण ने कहा तब ही ब्रह्म को जानने का एक मात्र उपाय है इसलिए तुम तब करते रहो ब्रगु फिर तपश्या में रत हो गया तपश्या करने पर उसे ये ग्रणी उत्पन होते हैं मनही के द्वारा वे जीते हैं और मनही में जाकर विलिन हो जाते हैं इतना ज्यान प्राप्ट करने के पश्चात वह ब्रगु फिर अपने पिता के पास गया और बोला भवन मुझे ब्रह्म विद्या की शिक्षा दीजिए ब्रण बोले स्वम्य त निरंतर तब करते चले जाओ ग्रगु फिर तपशा करने लगा उस तपशा के फल स्वरुप उसमें जाना कि विज्ञान ही ब्रम्म है और विज्ञान से ही ये समस्त प्रानी उत्पन हुए हैं विज्ञान से ही वे जिवन धरन किये हुए हैं और अंत में विज्ञान में ही प ब्रह्म विद्या की शिक्षा दीजिए वरण बोले तपश्या द्वारा ही तुम ब्रह्म का रहर से जान सकते हो इसलिए और अधिक तप करो ब्रगु ने पीता की बाप मान ली और वो फिर तप में जुट गया तप करते करते उसे बोध हुआ की आनंद ही ब्रह्म है और उसी से इन सब प्राणियों की उत्पति होती है उसी के द्वारा सब प्राणि जीवन धानन करते हैं और अंत में उसी में जाकर विलिन हो जाते हैं वरोन द्वारा ब्रगु ने जो ये ब्रह्म ज्यान प्राप्त किया वह प्रम अंतर आकाश में स्तित है जो हिक्ति उसे जान ले और भ्रह्म देश द्वारा महान होकर अमित किर्थी प्राप्त करता है